हेलो गाइस, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप बहुत अच्छी तरीके से, Professional tarike se अपने Resume को कैसे तैयार कर सकते हैं, वो भी PowerPoint की मदद से, ना कि एम एस वर्ड से। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिएगा, और मुझे आप इंस्टाग्राम, ट्विटर या फेसबुक पर फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहां से जाकर फॉलो कर सकते हैं। तो चलो इस वीडियो को देखते हैं। सिंपली आपको क्या करना है कि अपने PowerPoint को ओपन कर लेना है। यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद ब्लैंक, इस पर आपको क्लिक करना है। ब्लैंक पर जैसे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली इसे कंट्रोल ए कर कर डिलीट कर देना है। जैसे डिलीट करेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ से एक दिखाई दे रहा होगा लोगो, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद सिंपली इसको आपको ले लेना है। इसे आप ले लीजिए, इसे ले लीजिए। लेने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपली इसमें आपको लिखना है। तो आपको क्या करना है, सिंपली इसे और बड़ा कर लीजिए, यहाँ से बड़ा कर लीजिए। बड़ा करने के बाद आपको सिंपली इसमें क्या लिखना है, Resume लिखना है। तो Resume को लिख लीजिए। चलो इसमें Resume को लिख लेते हैं। थोड़ा आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको इसमें Resume क्या लिखना है, Resume. Resume लिखने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा और इसे सेंटर में कर लीजिए। सेंटर में करने के बाद इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद और इसे थोड़ा बड़ा कर लेना है, इसे बड़ा कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको कलर को चूज कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ से बोल्ड कर देना है ताकि और अच्छा दिखे। और आपको सिंपली क्या करना है, और यहाँ से इसे सेंटर कर लीजिए। अगर आप कलर करना चाहते हैं तो कलर कर सकते हैं। यहाँ से इसे आप देख सकते हैं, यहाँ से हो चुका है हमारा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसे आपको सेंटर कर देना है। सिंपली आपको इसे सेंटर कर लीजिए। सेंटर करने के बाद अब आपको क्या है, ये Resume तैयार है। अब आपको क्या करना है, आपको लेना है यहाँ से पेज। पेज लेने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ से इतना बना लेना है। ऐसे बनाने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसे बड़ा कर देना है। इसे आपको क्या रखना है, चालीस रखते छत्तीस रख देना है। छत्तीस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसे छत्तीस रख देते हैं। यहाँ से आपको सिंपली कैपिटल में सब लिखना है। नेम, नेम लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे आपको यहीं पर छोड़ देना है। आप आपको क्या करना है, यहाँ पर आना है। आने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। आप इसके स्पेस करके और दूर ले जा सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से कुछ आइकन मिल जाएगी, तो सिंपली आइकन को आपको ले लेना है। यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से यहाँ से आप माइनस कर कर यहाँ से कोष्टक लगाएंगे बिंदु, यहाँ से कर देते हैं माइनस, इसके बाद शिफ्ट प्लस कोष्टक, इसके बाद हम स्पेस देकर और लिख लेते हैं आगे, या आप नहीं लिखना चाहते इस तरह से आपको कट कर देना। कट करने के बाद अब आपको क्या करना है, ऊपर से पेज लेना है और पेज लेने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, आपको थोड़ा बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद आपको सेंटर कर लेना है और आपको इसमें छत्तीस रखना है, छत्तीस इसमें रख दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, स्पेस देकर थोड़ा बढ़ा लेना है। इसके बाद आपको इसमें अपना नाम लिखना है, जैसे आप इसमें देख रहे हैं सेम आपको करना है। नाम लिखने के बाद आपको क्या करना है, आपको नाम लिख लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है कि आना है नीचे। आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से पेज लेना है। पेज लेने के बाद यहाँ से पेज ले लीजिए। पेज लेने के बाद इसे आपको बड़ा कर लेना है, इसे छत्तीस रखना है, सेम आपको रखना है साइज को। इसके बाद आपको क्या करना है इसमें कि डेट ऑफ बर्थ लिखना है। क्या लिखना है आपको, डेट ऑफ बर्थ। क्या लिखना है, डेट ऑफ बर्थ। इसको लिखने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा इसे बड़ा कर लीजिए। बड़ा करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आना है यहाँ पर पेज पर और कोई दूसरा को पेज ले लेना है। यहाँ से कोई दूसरा पेज ले लीजिए। इसे आपको क्या करना है, बड़ा कर लेना है। जो है आपको वही रखना है, यहाँ पर छत्तीस, तो आपको यहाँ से बड़ा कर लेना है। अगर आप इसके आगे लगाना चाहते हैं यहाँ से तो आप लगा सकते हैं। यहाँ से इसको लगा देते हैं और इसे थोड़ा बड़ा कर देते हैं। इसके बाद आते हैं पेज पर। पेज पर आने के बाद अब आपको अपना डेट ऑफ बर्थ को लिखना है, तो आप अपने डेट ऑफ बर्थ को इसमें फिल कर लीजिए। फिल करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली आना है, इसको यहीं पर क्लिक करेंगे तो हट जाएगा। इसके बाद आना है पेज पर। पेज पर आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको लेना है और यहाँ से आपको बड़ा कर लेना है, छत्तीस रखना है आपको। इसके बाद स्पेस, स्पेस देने के बाद अगर आप लगाना चाहते हैं ऐसा तो लगा सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा इधर आपको कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है कंटेंट नंबर, यहाँ पर कंटेक्ट नंबर, कंटेक्ट, इसके बाद आपको एन, इसके बाद ओ, यहाँ पर बिंदी लगा सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपली इसे छोड़ देना है। अब आपको क्या करना है कि आना है पेज पर। पेज पर आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से, यहाँ से आना है। आने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपको अब यहाँ से अपने नंबर को फिल करना है, तो आपको इस सिंपली इसे बढ़ा लेना है, छत्तीस कर लीजिए, स्पेस देकर थोड़ा बढ़ा लीजिए। इसे के बाद आपको सिंपली इसमें आपको नंबर को फिल करना है, तो नंबर को फिल कर लीजिए।
नंबर को फिल कर लीजिए सिंपली इसमें। नंबर को फिल करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आना है यहाँ पर, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। अब आना है यहाँ पर, आते हैं यहाँ पर पेज पर। पेज पर आने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ से थोड़ा सेट कर लेना है। सेट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सेम रखना है। यहाँ से छत्तीस कर लीजिए, इसे छत्तीस कर लीजिए। छत्तीस करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से अपना जो लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आपको इधर आ जाना है। इसके बाद आपको इसमें लिखना है जेंडर, तो सिंपली आपको इसमें जेंडर को लिख दीजिए। जेंडर, आपको जेंडर, इस जेंडर लिखने के बाद आपको यहाँ से क्लिक करना है तो आ जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या है, यहाँ पर लिखना है, इसे बढ़ा लीजिए, छत्तीस रखना है। इसके बाद आपको स्पेस देकर आपको क्या लिखना है, जेंडर में अपना मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल लिख सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपका इतना रिमूव रिमूव हो चुका है, Resume taiyar. तो अगर आप यहाँ फोटो लगाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इंसर्ट पर क्लिक करना है। इसके बाद इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, अगर आप जो भी फोटो को लगाना चाहते हैं तो आपको फोटो पर क्लिक करना है। आप वही फोटो लगाएंगे जो आपका छोटा हो। जैसे कि आप फोटो को बनाते हैं तो सिंपली आपको इस फोटो को छोटा कर लेना है और छोटा करने के बाद सिंपली आपको क्या कर देना है, यहाँ पर लगा देना है। यहाँ पर अपने फोटो को लगा लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, फोटो को लगा लेने के बाद आपको आना है नीचे। यहाँ से आपको नीचे आ जाएंगे। इसके बाद आप लेंगे यहाँ से। इसके बाद आपको करना है नीचे, नीचे आएंगे तो आपको सिंपली क्या करना है, यहीं से सेम कंडीशन लेना है। लेने के बाद इसको ले लीजिए। लेने के बाद इसको आपको बड़ा कर लेना है, छत्तीस रखना है तो आपको होम में आए, यहाँ से बैक कर दीजिए। इसके बाद होम में आपको छत्तीस रखना है तो छत्तीस को बढ़ा लीजिए। इसके बाद आपको स्पेस देना है। स्पेस देने के बाद आपको सिंपली इसमें लिखना है एजुकेशन। क्या लिखना है, एजुकेशन, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। क्या लिखना है, क्वालिफिकेशन।
क्वालिफिकेशन लिखने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे आपको बड़ा कर लेना है, इसे जैसे वैसे कर लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपको अब यहाँ से दो डैश दे दीजिए। डैश देने के बाद आपको क्या करना है कि आना है नीचे। नीचे आने के बाद यहाँ से आपको यहाँ पर आएंगे तो यहाँ से कुछ और मिल जाएगा। सिंपली आप जो लेना चाहते हैं यहाँ से आप ले सकते हैं, जो बहुत ब्लैंक मिल जाएगा यहाँ से इसको ले लेते हैं। लेने के बाद अब आपको क्या करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे हम लोग कर लेते हैं नीचे। नीचे आने के बाद इसे बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद और इसे हम बड़ा कर लेते हैं। क्या करते हैं, बड़ा कर लेते हैं। बड़ा करने के बाद अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको अब यहाँ से आना है। आने के बाद टेक्स्ट, टेक्स्ट पर आने के बाद इसमें सिंपली आपको क्या करना है, अब आपको करना है क्या कि आना है अपने यहाँ पर आएंगे होम में। तो होम में आने के बाद यहाँ से आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं अपर लोज, लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, अगर ये आप नहीं लगाना चाहते हैं तो इसको आपको डिलीट कर दीजिए। डिलीट करने के बाद सिंपली आप सिंपल तरीका से इसे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, पेज को ले लेना है, बड़ा कर लेना है। तो आपको पेज को बड़ा कर लीजिए। यहाँ से अपने पेज को बड़ा कर लीजिए, बड़ा कर लेते हैं पेज को। अब बड़ा करने के बाद सेम साइज को रखना है आपको। यहाँ से साइज को थोड़ा बढ़ा लेना है, चालीस कर लेना है। बढ़ाने के बाद अब आपको क्या लिखना है इसमें, एजुकेशन, एजुकेशन, एजुकेशन लिखने के बाद आपको क्या करना है, आपको स्पेस देना है। इसके बाद आपको डैश लगाना है, इसके बाद स्पेस देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको इसमें लिखना है बोर्ड, बोर्ड आपको सिर्फ सेम कंडीशन करना है। यहाँ से आपको क्या करना है, अपने एजुकेशन को लिख लीजिए। अगर आप एसएससी से किए हैं तो एसएससी को कीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है कि इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद इसे आप बोल्ड कर दीजिए। बोल्ड करने के बाद आप जो भी कलर रखना चाहते हैं इसमें से आप कलर को चूज कर सकते हैं यहाँ से। इसके बाद आपको क्या करना है, अगर साइज बढ़ाना चाहते हैं साइज को बढ़ा दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसे बैकग्राउंड को भी बड़ा कर दीजिए। इसे आप देख सकते हैं। अब इसको आपको क्या करना है, सेंटर में करना है। सेंटर में करने के बाद अब आपको क्या करना है, ऊपर से पेज लेना है। पेज लेने के बाद आपको सेम करना है। यहाँ से आपको पेज ले लेना है। इसे हम बैक कर देते हैं।
बैक करने के बाद होम पर आ जाते हैं। होम पर आने के बाद पेज लेते हैं, इसे हम डिलीट कर देते हैं। डिलीट करने के बाद हम पेज ले लेते हैं। तो हम पेज लेने के बाद इस पर हमको पेज पर क्लिक करना है। अब आएंगे नीचे, इसे हम एक बार इसे कर देते हैं, पेज लेते हैं। पेज लेने के बाद इसे हम कर देते हैं पेज पर क्लिक। क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे आपको बड़ा कर लेना है। तो इसे बड़ा कर लीजिए, यहाँ से आपको साइज को मैक्सिमाइज कर लेना है, बड़ा कर लेना है। यहाँ से चालीस, चालीस रखने के बाद आपको स्पेस रखना है। स्पेस करने के बाद अब आपको लिखना है इसमें बोर्ड, बोर्ड, बोर्ड लिखने के बाद आपको बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद स्पेस यहाँ से माइनस का चिन्ह लगा सकते हैं। इसके बाद आप किस बोर्ड से किए हैं तो आपको उत्तर जहाँ से किए हैं आपको सिंपली उसको लिखना है उत्तर प्रदेश, प्रदेश, उत्तर प्रदेश लिखने के बाद आपको क्या करना है, इसे थोड़ा सा और बड़ा कर लीजिए। बड़ा करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ से बोल्ड कर देना है। बोल्ड करने के सिलेक्ट करने के बाद बोल्ड कर देना है। इसके बाद आप कलर को यहाँ से चूज कर सकते हैं, अपने कलर को यहाँ से लगा सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपका ये हो गया। आपको इसके बाद लिखना है रिजल्ट। क्या लिखना है, रिजल्ट। सिंपली आएंगे यहाँ पर, आने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ से बड़ा कर लीजिए। इसके बाद आपको सिंपली लिखना है रिजल्ट। रिजल्ट लिखने के बाद आपको क्या लिखना है, रिजल्ट में पास, पास हैं तो पास हैं तो पास लिख दीजिए। इसके बाद इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद सेम कंडीशन बोल्ड। इसके बाद कलर लगाना चाहते हैं, जो भी कलर लगा सकते हैं यहाँ से। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से कलर को चूज कर लेना है, जो भी कलर को फिल करना चाहते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इतना आपका Resume तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको लिखना है अदर, यहाँ से लेना है पेज। पेज लेने के बाद सिंपली वही सेम कंडीशन करना है, इसे बड़ा करना है। बड़ा करने के बाद वही आपको लिखना है अदर लिखना है। अदर लिखने के बाद अदर क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो इसमें अदर क्वालिफिकेशन लिख सकते हैं। इसके बाद लिखने के बाद ऑल को आपको सेलेक्ट कर लेना है, सभी को आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको बोल्ड कर दीजिए ताकि अच्छा लगे। इसे आप कलर कर दीजिए, जो आप रखना चाहते, ब्लैक रखना चाहते हैं, व्हाइट रखना चाहते हैं, जैसा रखना चाहते हैं आप इसे रख लीजिए। इसके बाद आपको क्या है, आपका जो Resume है वो तैयार हो चुका है। अगर आप इसमें और लिखना चाहते हैं बढ़ाकर, तो अगर आप अदर क्वालिफिकेशन लिखना चाहते हैं तो आपको सेम कंडीशन करना पड़ेगा। यहाँ से पेज लेना है, अदर क्वालिफिकेशन लिखना है। इसके बाद आपको डैश देकर आपको और अदर क्वालिफिकेशन में जैसे डिप्लोमा के लिए आप कुछ भी एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, आप कुछ भी तैयारी किए हैं, ट्रिपल से किए हैं, तो आपको इसमें अदर कोर्स में लिख देना है। इसके बाद आपको अगर हॉबीज लिखना है तो सेम कंडीशन है, वहाँ से आपको पेज लेना पड़ेगा। इसके बाद हॉबीज माइनस लगाकर दो बार तीन बार, इसके बाद आपको लिखना पड़ेगा आपका हॉबीज क्या है, क्रिकेट, मैच, कबड्डी, आपको हॉबीज क्या है। इसके बाद नेशनलिटी, यहाँ से आप पेज लेंगे, फिर नेशनलिटी लिखेंगे, डैश लगाएंगे। इसके बाद नेशनलिटी में लिखेंगे इंडियन। इसके बाद आपका नेशनलिटी क्या है, हिंदी लिख लेंगे। इसके बाद वर्क लिख लेंगे, क्या वर्क करते हैं, यहाँ से काम लिख लेंगे। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ से आपको लिखेंगे, यहाँ से आकर नीचे सिंपली आप लिख लेंगे। नीचे आने के बाद यहाँ से बड़ा करने के बाद सिंपली आप लिख लेंगे यहाँ से सिग्नेचर, तो सिग्नेचर लिख देते हैं, क्या है, सिग्नेचर। सिग्नेचर लिखने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, सेम कंडीशन करना है, इसे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको बोल्ड, इसे आपको क्या करना है, बोल्ड करने के बाद आपको फिर से लेना है ऊपर से पेज। पेज लेने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे आपको बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद आप जो सिग्नेचर देना चाहते हैं सिंपली इसमें आपको सिग्नेचर को दे देना है। इसके बाद सिंपली आप देख सकते हैं सिग्नेचर तैयार हो चुका है। इसके बाद आपको क्या करना है, आप अगर डेट ऑफ बर्थ देना चाहते हैं तो आप डेट ऑफ बर्थ दे सकते हैं। आप चाहे तो इसको यहाँ पर भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, इसे उठाकर आप यहाँ पर लगा सकते हैं, साइज साइज में लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको पहले इसको चूज करके लिख लेना है। इसके बाद आपका क्या है, डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएगा। तो अगर आप इसमें कलर को देना चाहते हैं तो आपको राइट बटन प्रेस करना है, इसके फॉर्मेट बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, जो आप कलर को लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से कलर को दे सकते हैं, आप सिंपली देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद आपका क्या है, Resume तैयार हो चुका है। अगर नहीं लगाना चाहते हैं तो इसमें आपको आना है कलर में, कलर में आने के बाद वाइट पर क्लिक कर दीजिए, वाइट पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है कि आपका Resume तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना है, प्रिंट करने के लिए control plus shift plus P पर क्लिक करना है। जैसे आप control plus shift plus P पर क्लिक करेंगे तो क्या है, वो इसे सिंपली आपको प्रिंट कर लेना है। आपको control plus shift plus S से सेलेक्ट कर कर आपको यहाँ से क्या करना है, सेव कर लेना है। सेव करने के बाद आपको प्रिंट कर लेना है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी प्रकार की न्यू इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो बाकी के नेक्स्ट पार्ट में जय हिंद।